नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मोनिका गुप्ता और आप देख रहे हैं अपना उत्तर प्रदेश। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। लखनऊ से बड़ी खबर आ रही है, अतिक्रमण को लेकर सख्त नगर निगम। केसरबाग चौराहे से हटाया गया अतिक्रमण, नोवेल्टी चौराहा से भी हटवाया अतिक्रमण। मौके पर भारी पुलिस बल रहा मौजूद। इस वक्त की ये बड़ी और अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। आपको बता दें कि अतिक्रमण को हटाने की कार्रवाई की गई। केसरबाग चौराहे से हटाया गया अतिक्रमण, नोवेल्टी चौराहे से भी हटवाया गया अतिक्रमण। लगातार अतिक्रमण को हटाने की जो कार्रवाई है वो जारी है। लगातार पीला पंजा चलाया जा रहा है अतिक्रमण पर। लखनऊ से ये बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। केसरबाग चौराहे से हटाया गया अतिक्रमण, नोवेल्टी चौराहे से भी अतिक्रमण हटाया गया। इस दौरान मौके पर भारी पुलिस बल तैनात रहा ताकि किसी भी तरह की कोई अनहोनी ना हो और कोई भी यहां पर घटना ना घटे। इसको लेकर यहां पर सुरक्षा के भी इंतजामात किए गए। बड़ी संख्या में पुलिस बल यहां पर तैनात रहा। तो इस वक्त की ये बड़ी और अहम जानकारी आपके सामने लखनऊ से अतिक्रमण को लेकर सख्त नगर निगम। केसरबाग चौराहे से अतिक्रमण हटाया गया, नोवेल्टी चौराहा से भी हटाया गया अतिक्रमण। मौके पर भारी पुलिस बल इस दौरान मौजूद रहा। तो इस वक्त की ये बड़ी और अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। केसरबाग चौराहे से अतिक्रमण हटाया गया, ये तस्वीरें आप देख रहे हैं। मौके पर भारी पुलिस बल इस दौरान मौजूद रहा। ये तस्वीरें उस दौरान की जब अतिक्रमण हटाया गया और तस्वीरें आप देख रहे हैं, बुलडोजर लगातार चलवाया जा रहा है अतिक्रमण पर और लगातार अतिक्रमण को हटवाने की कार्रवाई जो है वो तेज होती हुई नजर आ रही है। फिलहाल ये उस दौरान की तस्वीरें जब लखनऊ में अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई नगर निगम की तरफ से की गई। इस दौरान बड़ी संख्या में पुलिस बल तैनात रहा। फिलहाल ये तस्वीरें आप देख रहे हैं। लगातार यहां पर ट्रैफिक की समस्या बनी हुई थी अतिक्रमण को की वजह से और लोगों की शिकायतें भी आ रही थी, जिसके बाद अब नगर निगम की तरफ से ये बड़ी कार्रवाई और सख्त कार्रवाई देखने को मिली अतिक्रमण के खिलाफ और अतिक्रमण यहां से हटाया गया। फिलहाल ये उस दौरान की तस्वीरें जब भारी पुलिस बल वहां पर मौजूद था, उस दौरान जब अतिक्रमण की को हटाने की कार्रवाई की जा रही थी। लगातार पीला पंजा अतिक्रमण पर चलाया जा रहा है और ये तस्वीरें आप देख रहे हैं। लगातार जारी है अतिक्रमण के खिलाफ कार्रवाई।
नोवेल्टी चौराहा, चारबाग चौराहा, इन तमाम जगहों से अतिक्रमण हटाया गया। वाराणसी के ज्ञानवापी मस्जिद के सर्वे के बाद श्री कृष्ण जन्मभूमि मामला लगातार तूल पकड़ता नजर आ रहा है। इलाहाबाद हाईकोर्ट में वादी मनीष यादव ने श्री कृष्ण जन्मभूमि मंदिर से सटे ईदगाह मस्जिद का कोर्ट कमिश्नर के जरिए सर्वे कराने की मांग की है। मथुरा कोर्ट ने याचिका स्वीकार कर ली है और अब मामले की सुनवाई एक जुलाई को होगी। दरअसल प्रार्थी मनीष यादव, महेंद्र प्रताप सिंह और दिनेश शर्मा ने अलग अलग एक ही तरह की याचिका लगाई थी, जिसमें कोर्ट कमिश्नर नियुक्त करके ईदगाह मस्जिद की वीडियोग्राफी कराए जाने की मांग की गई थी। इस याचिका को कोर्ट ने स्वीकार कर लिया है और सभी वादियों को एक ही तारीख यानी कि एक जुलाई दे दी गई है। याचिकाकर्ता मनीष यादव के वकील देवकी नंदन शर्मा का कहना है कि ईदगाह के अंदर जो शिलालेख है उन्हें दूसरे पक्ष द्वारा हटाया जा सकता है और एविडेंस को नष्ट किया जा सकता है। दोनों पक्षकारों की मौजूदगी में वहां की फोटोग्राफी कराई जाए और सभी तथ्यों को जुटाया जाए। इस मामले में अगली सुनवाई एक जुलाई को होगी। तो ज्ञानवापी मस्जिद मामले में अब एक जुलाई को आपको बता दें कि सुनवाई होगी। शाही ईदगाह का सर्वे कराने की मांग याचिका में की गई थी। तीन याचिका लगाई गई थी। हालांकि एक जुलाई को आपको बता दें कि इस मामले को लेकर सुनवाई होगी और एक जुलाई को देखना होगा कि किस तरीके से। मोहम्मद फारूक हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं ज्यादा जानकारी के साथ। मोहम्मद, फिलहाल क्या कुछ अपडेट इस पूरे मामले को लेकर मिल रहा है? एक जुलाई को सुनवाई होगी इस मामले की अब अगली।
जी मोनिका, मैं बता दूं कि श्री कृष्ण जन्म स्थान से जुड़ा हुआ मामला है और ये मामला जो है लगातार बढ़ता जा रहा है और एक दो याचिकाएं लगातार इसमें जो है दाखिल होती हैं। आज फिर एक याचिका इस बात की दाखिल की गई, जो याची महेंद्र प्रताप सिंह, मनीष यादव और दिनेश कौशिक ने इस बात की मांग करी है कि जिस तरीके से ज्ञानवापी मस्जिद में जो है एक सर्वे कराया जा रहा है, कमिश्नर सर्वे, उसी तरीके से कोर्ट भी जो है कमिश्नर सर्वे कराए और कोर्ट कमिश्नर नियुक्त करने का भी उन्होंने प्रार्थना पत्र दिया है। ये प्रार्थना पत्र सिविल जज सीनियर डिवीजन के यहाँ दिया गया है।
जी
काशी की तर्ज पर ही कोर्ट कमिश्नर की देखरेख में वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी कराने की मांग की गई है।
जी
और वादी ने ईदगाह परिसर में मंदिर के संबंधी जो है सबूत भी बताए हैं।
हम्म
इसलिए ये मामला और पेचीदा होता जा रहा है। कोर्ट ने इस पर एक जुलाई की तारीख नियत की है, जबकि एक जुलाई की तारीख में एक फैसला और आना है। एक उन्नीस मई को इसमें फैसला सुरक्षित रखा गया है जिला जज की अदालत में, वो उन्नीस मई को फैसला आना है। इस तरीके से करीब आठ नौ के करीब ये याचिकाएं दाखिल हो चुकी हैं और इन याचिकाओं पे अब कोर्ट क्या फैसला करता है ये आने वाला समय बताएगा। दूसरी बात यह है कि हाई कोर्ट ने एक कल याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा था कि चार महीने में जितनी भी याचिकाएं हैं मथुरा कोर्ट में डली हुई हैं, वो सारी याचिकाएं हैं मथुरा कोर्ट से चार महीने के अंदर उनका निस्तारण किया जाना चाहिए। जी मोनिका।
जी, फिलहाल क्या संभावना नजर आ रही है जिस तरह की तमाम चीजों पर अगर हम नजर डालते हैं सुनवाई को लेकर, याचिकाकर्ताओं की याचिका को लेकर, अब जो एक जुलाई को सुनवाई होनी है, क्या संभावना नजर आ रही है फिलहाल?
जी, एक जुलाई को जो संभावना ऐसी दिख रही है कि कोर्ट इस पे ये देखना होगा अब कि कोर्ट इस पे क्या फैसला लेता है। जिला कोर्ट की जो एक फैसला आना है वो उन्नीस मई को आना है और एक जुलाई को इन दो याचिकाओं पर फैसला आना है कि ये याचिकाएं सुनने योग्य हैं अथवा नहीं है, ये एक जुलाई को कोर्ट तय करेगा।
हम्म
उन्नीस मई को एक रंजना अग्निहोत्री है सुप्रीम कोर्ट की वकील, उन्होंने याचिका डाली हुई थी दो हज़ार बीस से, तो उसका फैसला सुरक्षित रख लिया है जिला जज की अदालत में, वो उन्नीस मई को फैसला आना है। अब इन फैसलों के लिए हम नजर बनाए हुए हैं कि क्या फैसले आते हैं और कोर्ट इन पे क्या फैसला करता है, ये तो अब आने वाली जो नियत तिथि है उन पर ही पता चलेगा।
जी,
जी मोनिका।
ये मुद्दा बड़ा ही संवेदनशील है और जैसा कि आपने देखा और आपने पहले भी जब आपसे बातचीत हुई तो आपने बताया था कि जिस तरीके से बाबरी मस्जिद और उसी तरीके से इसको भी लिया जाए, तो किस तरीके से क्या कुछ माहौल की अगर हम बात करें, क्योंकि आप फील्ड पर भी रहते हैं, किस तरह का माहौल आप देखते हैं, दोनों पक्ष किस तरह की बातें करते हैं, क्या फिलहाल नजर आ रहा है?
जी बिल्कुल, कोर्ट में तो असल में ये दोनों पक्ष जो है आमने सामने हैं, दोनों पक्षकार जो है शाही मस्जिद ईदगाह के भी, श्री कृष्ण जन्म स्थान के भी बिल्कुल आमने सामने हैं और मुद्दा बहुत बड़ा है। ये ये नेशनल मुद्दा एक तरीके का होता जा रहा है। ज्ञानवापी मस्जिद में भी सर्वे की कार्रवाई चल रही है, उसी तरीके से मथुरा में भी अब मांग शुरू हो गई है ज्ञान सर्वे की कार्रवाई की। तो ये मुद्दा जो है अभी कोर्ट में तो दोनों पक्ष आमने सामने हैं और संवेदनशील मुद्दा है ये। जिस तरीके के बाबरी मस्जिद और राम मंदिर का जो मुद्दा था, श्री राम मंदिर का, उसी तरीके से ये दो मुद्दे और अब जो है उभर आए हैं और अब ये देखना है कि कोर्ट इन पर क्या निर्णय लेता है। जी।
शुक्रिया आपका तमाम महत्वपूर्ण जानकारी के लिए।
चलिए अब बड़ी खबर अयोध्या से आ रही है। महंत संत रामदास की बिगड़ी तबीयत। आपको बता दें उज्जैनिया पट्टी के महंत हैं संत रामदास। सीएम योगी के करीबी राजू दास के गुरु हैं संत रामदास। छह मई को सीएम ने मुलाकात कर जाना था हालचाल। इस वक्त की ये बड़ी और अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। महंत संत रामदास की तबीयत बिगड़ी, अयोध्या से इस वक्त की ये बड़ी और अहम जानकारी आपके सामने। महंत संत रामदास की तबीयत बिगड़ी, उज्जैनिया पट्टी के महंत हैं संत रामदास, सीएम योगी के करीबी राजू दास के गुरु हैं और छह मई को सीएम ने मुलाकात कर उनका हालचाल भी जाना था। तो इस वक्त की ये बड़ी और अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। महंत संत रामदास की तबीयत अचानक बिगड़ी, उज्जैनिया पट्टी के महंत हैं संत रामदास, सीएम योगी के करीबी राजू दास के गुरु हैं संत रामदास। सीएम योगी आदित्यनाथ ने इससे पहले उनसे बात की थी, उनका हालचाल भी जाना था। महंत संत रामदास की तबीयत अचानक बिगड़ी उज्जैनिया पट्टी के। तो वहीं आपको बता दें कि सीएम योगी आदित्यनाथ ने उनका हालचाल भी जाना था। चलिए अब खबर कानपुर से है, जहां पर इंदिरा नगर चौकी इंचार्ज यशपाल सिंह का रिश्वत लेते हुए एक वीडियो वायरल हो रहा है। दरअसल चौकी इंचार्ज कल्याणपुर में जांच के दौरान तीन हजार की रिश्वत लेते कैमरे में कैद हो गए।
उसने
आपको बता दें कि दो दिन पहले ही यशपाल सिंह गश्ती में तैनात हुए हैं और तैनाती के पहले से ही एस आई यशपाल की वसूली का खेल जारी था। एस आई की वीडियो वायरल हो रही है, रिश्वत लेते ये वीडियो वायरल, तस्वीरें आप देख सकते हैं। एस आई किस तरीके से रिश्वत लेता है और रिश्वतखोरी की ये
उसने
अगर उनका भी मान सम्मान नहीं रखता है अपने हिसाब से तो फिर बेकार।
वीडियो काफी वायरल हो रही है।
अच्छा देखो उसने कितनी बार
क्या कुछ तो बढ़वाई तो बहुत ही कम
ये मैं अपनी तरफ से दे रहा हूँ, उसकी औकात ही नहीं रहेगी, खत्म
कितना है,
तीन
हो गया। तीन तीन नहीं, इतना ही पड़े थे मेरे पास में।
है? अरे तीन हजार ठीक है भैया।
सुनो,
देखो मेरी बात सुनो, कभी कभार ये सोचा करो कि चलो ठीक है
बाकी तो हटाओ, छुट्टी करो।
हम हर तरीके
अच्छा एक बात सुनो, तुम ये काम करा दो फाइनल, तुमको एक बहुत बड़ा काम देंगे। और बताओ
मुझे अपनी कसम बताया, सब में घाटा ही घाटा घाटा घाटा।
अभी है अभी है अभी है अभी
सुनो तो बहुत बड़ा काम देंगे, यहीं इंदिरा नगर रोड का देंगे, बता देंगे।
है। <laughs> ये वाला सहन कर लो, ये हमारे का दे अभी है लंबा है बेहतर।
और कबाड़ी वालों को देंगे, जो फालतू भाई खा रहे हैं वो हम तुमको दिला देंगे। और बताओ, समझे ना भाई?
अच्छा देखो विवेचना में इनको फिर भी अच्छा नहीं नहीं और भी काम थे, आपको थोड़ा बहुत उसने दिया, लेकिन उस बार इनकी हिम्मत टूट गई।
अरे भाई भाई ने पूरी बचत की है यार, पगले, ऐसा थोड़ी ना है।
पहली बार गुजारिश उसने करी।
उसने हमसे पहली बार रिक्वेस्ट की, हमने कहा जीतू
हम तुम ही लोगों ने व्यवहार में रहे, वो भी खैर आदत के ठीक है लड़के, ऐसी
अरे भाई
हाँ इज्जत मान इज्जत मान सम्मान देते हैं भाई, तभी तो हम उनके सर उनके एहसान,
इज्जत करते हैं ना,
अभी देखो एक खर्चा और उनका और आ गया, सुनो, एक साथ सोलह में उनकी चालानी आ गई तीनों की, आनंद, जीतू, सोनू।
लेकिन
उसमें कोई फर्क, वो तो करना पड़ता।
अरे तो फिर भी कुछ तो खर्च हो ही जाता है ना, जमानतों के इंतजाम करने पड़ेंगे।
अरे बाबू सौ डेढ़ सौ खर्चे ना
पचास हजार की जमानत लगती है एक साथ सोलह में। अब भैया
मैं इसको फेल देता यार थोड़ा सा वैसे
गिन लो आप, तीन ही है मेरे तो इतने ही
यार, कैसी
गिन लो गिन लो
पड़े हैं,
बात करी कभी
हमें
पूरा बटुआ खाली हो गया, सही बता रहा हूँ।
एक आदमी आदमी को जान दे देता, हम तो वैसे आदमी हैं।
हाँ वो, लेकिन देखो उसने ना, एक मिनट, उसने ना हम पे इतना विश्वास किया, अगर तुम्हारी यशपाल बात मानता है यार हमसे यार इतना नहीं हो पाया बता क्या, तो हमने भी ठोक बजा के कहा तुमसे, अरे वो है
आप अरे तुम जानते हो तुम्हारा भाई मान सम्मान में कमी नहीं रखता है कुछ भी। ये क्या गया?
रख गया
ठोक बजा के कहा मैंने कि तुम्हारा काम हो जाएगा, अब तुम्हें कोई दिक्कत नहीं ना, तुम्हें कहने की जरूरत है।
कब तक लेकिन फाइनल करोगे? कब करके छुट्टी करो, हटाओ सिर दर्द।
दो दिन दो तीन दिन लग जाएंगे बहुत खाली।
हाँ दो तीन दिन लग जाएंगे।
आज क्या है सोम संडे।
चक्कर क्या विवेचना भी तो इतनी है आपके पास, तो पूछो मत।
अरे दरोगा इंस्पेक्टर भी इसको विश्वास पे देते हैं।
सबकी रिटर्न है, देवी शरण की, इसकी खालिद की, सबकी इनकी पुनर्वेचना मैं कर रहा हूँ।
हम्म वही तो
बताओ वो सी ओ वाली मैं वेचना कर रहा हूँ जो ये बताओ मेरे कितनी बड़ी लंगड़ी लगती है। अब मैं क्या कहूँगा, वो साहब हैं भाई मेरे बॉस हैं तीन थानों के मालिक
हाँ भाई करना था, ये ड्यूटी है, मजबूरी है।
लोहिए की चोट
भाई, वो हमें इज्जत भी देते हैं, हम उनके विश्वास पर खरे ना उतरना ठीक है। थोड़ा बहुत आदमी होता रहता है तो।
ठीक है, देखो उसका एहसान हमारे ऊपर, हमारे मान सम्मान रखो, ठीक है, जो मैंने आपको दे दे रख लो भैया। बात समझो, फिर मेरा भी व्यवहार खराब होता है ना।
तुम्हारे गर्व से तभी हमने ठोक बजाई, क्यों? क्योंकि आप हमारी बात किसी चीज में काटते नहीं हो।
ठीक है, कोई बात नहीं, सोचो सोचो छोटे रहने दिया और किस।
तो वही अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस के अवसर पर मेट्रो रेल कॉरपोरेशन लिमिटेड ने गणेश शंकर विद्यार्थी मेडिकल कॉलेज के अंतर्गत संचालित नर्सिंग कॉलेज की पंद्रह छात्राओं और दो महिला प्रोफेसर्स को रावतपुर मेट्रो स्टेशन से आई I T Kanpur metro station तक फ्री यात्रा कराई। चिकित्सा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में अपना अमूल्य योगदान देने वाली नर्सों का आभार व्यक्त करने के लिए यू पी एम आर सी ने इन छात्राओं को कानपुर मेट्रो की यात्रा करने के लिए आमंत्रित किया। मेट्रो स्टेशन और ट्रेन में महिलाओं के लिए की गई सुरक्षा व्यवस्था और मेट्रो स्टाफ के सहयोगी व्यवहार से प्रभावित होकर नर्सिंग की छात्राओं ने मेट्रो स्टाफ का धन्यवाद किया। कुशीनगर के पडरौना स्थित उदित नारायण पी जी कॉलेज में कौशल विकास और उद्यमिता प्रकोष्ठ द्वारा महाविद्यालय के प्रबंधक आर पी एन सिंह के संरक्षण में तीन सौ बीस छात्राओं ने सोलह ग्रुप बनाकर एक हस्तकला प्रदर्शनी का आयोजन किया। वहीं इस दौरान छात्रों ने अलग अलग तरह के पेंटिंग, अलग प्रकार के सजावटी सामान, अलग प्रकार के चित्रकारी और सुंदर आकर्षक परंपरागत और आधुनिक रंगोलियों को बनाकर अपना कौशल का प्रदर्शन किया। वहीं प्राचार्य ममता मणि त्रिपाठी ने सभी अतिथियों को चुनरी ओढ़ाकर सम्मानित किया और संबोधन में कहा कि आज का युग कौशल का युग है और महिलाएं आज सभी क्षेत्र में आगे बढ़ रही हैं।
अपनी पहचान शिक्षा के माध्यम से बहुत ज्यादा बना सकते हैं। इसी दिशा में सरकार ने ये अभियान लाया है कि बच्चे पढ़ाई के साथ साथ आत्मनिर्भर बने। और इसके लिए आप लोगों को बता दें कि हम अपनी बेटियों को बताना चाहेंगे।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका अपना उत्तर प्रदेश में। कानपुर में बुधवार को मिशन शक्ति चार दशमलव शून्य के सफल संचालन के लिए centre for advocacy and research संस्था के सहयोग से आयोजित मंडल स्तरीय जागरूक मीडिया कार्यशाला में महिला और बाल विकास विभाग उत्तर प्रदेश के उपनिदेशक पुनीत मिश्रा ने कहा कि महिलाओं और बच्चों के विकास से ही बेहतर राष्ट्र के विकास का सपना साकार हो सकता है।
रखा गया थाने में।
सिर्फ कार्य योजना बनाने से नहीं बल्कि संवेदनशील होकर कार्य योजना पर अमल करने की आवश्यकता है। हमारा प्रयास है कि समाज के अंतिम पायदान पर खड़ी महिला और बच्चों तक हर संभव मदद पहुंच सके। महिलाओं और बच्चों की सुरक्षा, सम्मान और स्वावलंबन के उद्देश्य से मिशन शक्ति चार अभियान शुरू किया गया है।
हमारे मीडिया बंधु काफी उत्पीड़ित भी किए जाते हैं और मीडिया बंधुओं को हमारे जबरन उसको जो है रखा गया थाने में, कोई महिला कर्मी नहीं थी, इस पे क्या कार्रवाई करेगा पुलिस के खिलाफ आयोग?
की जा रही है। उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना है, इस योजना का प्रारंभ जून दो हज़ार इक्कीस में हुआ था। कोविड के अनुरोध है कि कृपया वो जो है शांति के साथ इसको देख लें। ये हम अपने महिला कल्याण विभाग के संगठनात्मक ढांचे के विषय में आपका
होता कि इस घर में बाल श्रम हो रहा है, सूचना मिलती तो शायद आज ये दिन ना आता। एक फिर से अपील आपसे कर रहे हैं।
उजागर की। हमारे मीडिया बंधु काफी उत्पीड़ित भी किए जाते हैं और मीडिया बंधुओं को हमारे जबरन उसको जो है रखा गया थाने में, कोई महिला कर्मी नहीं थी, इस पे क्या कार्रवाई करेगा पुलिस के खिलाफ आयोग?
की जा रही है। उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना है, इस योजना का प्रारंभ जून दो हज़ार इक्कीस में हुआ था। कोविड के अनुरोध है कि कृपया वो जो है शांति के साथ इसको देख लें। ये हम अपने महिला कल्याण विभाग के संगठनात्मक ढांचे।
लखनऊ पुलिस ने चौदह साल से फरार एक शातिर अपराधी को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए आरोपी का नाम राजू उर्फ समीर उर्फ हसीम बताया जा रहा है। राजू पर आरोप है कि इक्कीस मई दो हज़ार आठ को समर विहार कॉलोनी स्थित एक मकान में रह रही महिला और उसके बच्चों को लस्सी में नशीला पदार्थ खिलाकर लूटपाट की घटना को अंजाम दिया था। इसके बाद से राजू फरार चल रहा था। गुरुवार को मुखबिर की सूचना पर पुलिस टीम ने राजू को आर डी एस ओ पुल के पास से गिरफ्तार किया। पुलिस के मुताबिक राजू हिस्ट्री शीटर है। राजू एक दर्जन से ज्यादा थानों से वंचित है।
तो चौदह साल से फरार चल रहा था आरोपी, आखिरकार पुलिस के हत्थे चढ़ गया।
सर्विलांस सेल मध्य जोन की संयुक्त टीम को एक महत्वपूर्ण सफलता हाथ लगी है। चौदह साल से फरार लूट के मुकदमे में फरार एक शातिर अभियुक्त जिसका नाम राजू उर्फ समीर उर्फ हासिम पुत्र लियाकत अली है, उसको गिरफ्तार किया गया है। दो हज़ार नौ में इस पर पच्चीस सौ रुपये का इनाम किया गया था और अभी तक जो हम लोगों की पूछताछ है उसमें पता चला है कि इस पर बाईस मुकदमे दर्ज हैं जो कि अन्य जनपदों में हैं, जैसे कि लखीमपुर खीरी, सीतापुर, बहराइच। इनकी जानकारी हमें प्राप्त हुई है।
तो वहीं नोएडा में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई, जिसमें पुलिस की गोली लगने से एक कुख्यात गैंगस्टर खालिद घायल हो गया। नोएडा के सेक्टर बासठ में चेकिंग के दौरान एन सी आर का शातिर बदमाश गैंग का मास्टरमाइंड खालिद सेक्टर अट्ठावन कोतवाली पुलिस के हत्थे चढ़ा। गैंगस्टर खालिद पर नोएडा, दिल्ली एन सी आर समेत कई थानों में लूट, चोरी समेत कई धाराओं में कुल इक्यावन मुकदमे दर्ज हैं। वहीं कुख्यात गैंगस्टर खालिद के पास से लूट की बाइक, तमंचा और जिंदा कारतूस बरामद किया गया।
चलो थाने की गाड़ी में लेके जाओ। चलो थाने की।
नोएडा पुलिस और बदमाशों के बीच एक बार फिर मुठभेड़ हुई है। मेरे साथ बातचीत करने के लिए खुद ए डी सी पी रणविजय सिंह मौजूद हैं, आइए इनसे बात करते हैं। सर, अभी मुठभेड़ हुई है बदमाशों और पुलिस के बीच, सर क्या कहना चाहेंगे?
खालिद नाम का एक शातिर लुटेरा पकड़ा गया है अभी। यहाँ पे संभवतः ये कोई घटना को अंजाम देने आया था। इक्यावन मुकदमे इसके ऊपर ऑलरेडी हैं। ये पूरे एन सी आर में तमाम जगहों पे लूटपाट की घटनाओं को अंजाम दिया है इसने। गैंगस्टर एक्ट के तहत भी ये जेल गया है और इसका एक बहुत बड़ा गैंग है, जिस गैंग में से कुछ लोग अभी अकाउंट फॉर हुए हैं, कुछ लोग बाकी हैं। इनफैक्ट इसके बारे में हमारी, इसका नाम खालिद है, इसके बारे में हमें टिप ऑफ था कि हमारे एरिया में कोई घटना को अंजाम देगा। हमारी टीम इसके पीछे लगी थी। ए सी पी सेकेंड और अट्ठावन एस एच ओ खुद ही इसको मॉनिटर कर रहे थे और उसमें हम लोगों ने यहाँ पे इस जगह पे चारों तरफ से घेराबंदी की। उस घेराबंदी में ये हमारे घिरा हुआ देख कर टीम पे अटैक किया और जवाबी कार्रवाई हम लोगों ने की। घायल हो गया ये, एक इसके साथ था वो फरार हो गया यहाँ से। हम लोगों ने यहाँ से तत्काल इसको शिफ्ट किया है हॉस्पिटल।
सर, आरोपी के क्या कुछ बरामद किया?
इसके पोजीशन से हम लोगों ने अभी एक बाइक बरामद की है जो दिल्ली से लूटी गई है। एक इसके पास एक मोबाइल है और वो मोबाइल भी संभवतः लूटपाट की प्रतीत हो रही है, अभी उसका वेरिफिकेशन बाकी है। एक असला बरामद हुआ है।
बाकी जो इसका साथी है उसके बारे में भी जानकारी मिल रही है, उसका नाम नदीम है और उसको भी हम लोग अभी कॉम्बिंग कर रहे हैं। इसके अलावा इस पूरे गैंग में से चार पांच लोग और लोग पहले भी अकाउंट फॉर हो चुके हैं। ये बहुत ही शातिर अपराधी है और बाकी इसके बारे में और भी छानबीन की जा रही है।
तो ये थे मेरे साथ रणविजय सिंह, जिनका साफ तौर पर कहना है कि आरोपी काफी दिनों से सक्रिय था इस गैंग के अंदर और इस पर इक्यावन मामले दर्ज हैं। कैमरामैन ताहिर के साथ कंचन कुमार, har khabar.
मुझे माफ कर दो, गलती हो गई मुझसे।